नमस्कार, निशा मधुलिका डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम सूजी की मठरी बनाएंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट और खस्ता होती हैं। इन्हें बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। सूजी की मठरी बनाने के लिए सबसे पहले हम सूजी से डो बनाकर तैयार करेंगे। प्याले में हमने ढाई कप सूजी ले ली है। अगर बारीक सूजी ना मिले तो नॉर्मल जो सूजी है मोटी वाली वो ले सकते हैं, लेकिन फिर उसमें आप आधा कप मैदा मिला लीजिए। मठरी बहुत अच्छी बनकर तैयार होंगी। हमने आधा कप तेल लिया है, ये हम सूजी में डाल देते हैं। और ये हमने दो हरे मिर्च बारीक काट कर ले लिए हैं, बीज हटा दिए हैं ताकि थोड़े से कम तीखे हो जाएं। और ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो नहीं। एक छोटी चम्मच नमक, एक छोटी चम्मच जीरा और एक छोटी चम्मच अजवाइन। थोड़ा सा अजवाइन को हम क्रश कर लेते हैं हाथ से, अच्छा टेस्ट आता है। सारी चीज़ों को मिला देते हैं और अब हम इससे डो बनाकर तैयार करेंगे। तो डो बनाने के लिए हमने पानी हल्का गर्म करके ले लिया है। पानी को हम सूजी में डालेंगे और डो बनाएंगे। हमें इसका डो थोड़ा सा सॉफ्ट बनाना है, जैसा हम मैदा का डो बनाते हैं, एकदम सख्त बनाते हैं मठरी बनाने के लिए, लेकिन सूजी का डो हम हल्का सा सॉफ्ट बनाएंगे क्योंकि ये सूजी फूलती है और डो बाद में सख्त हो जाता है। ये हमने सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार कर लिया। आटा अभी सॉफ्ट है, लेकिन सूजी फूलेगी, आटा थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। आटे को ढककर हम पूरे बीस मिनट के लिए रख देंगे। आटा सेट हो जाएगा। इसके बाद मठरी बनाएंगे। बीस मिनट हो गए हैं, हमारा आटा भी सेट होकर तैयार हो गया है। आटा सख्त भी हो गया है। आटे को हम थोड़ा सा मसल लेते हैं और इतना आटा लगाने में हमने आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी यूज़ किया है। अब हम आटे को तोड़कर मठरी के लिए लोइयां बनाएंगे। तो मठरी अपनी पसंद के अनुसार थोड़ी सी छोटी या थोड़ी बड़ी बना सकते हैं। आटे को तोड़ेंगे और इस तरीके से लंबाई में बढ़ाएंगे और आटे को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर तैयार करेंगे। और एक आटे का टुकड़ा उठाएंगे, उसे हम गोल करके इस तरीके से पेड़ा बना लेंगे और बेलेंगे। बाकी आटे हम ढक करके रखेंगे ताकि आटा सूखे ना।
मठरी को हम हल्का सा मोटा रखेंगे और अब हम इसके ऊपर फॉर्क से छेद करेंगे ताकि मठरियाँ फूले ना दोनों तरफ। अब इसे पलट करके यहाँ भी इसे फॉर्क कर देंगे। तो इस तरह से हम मठरी बनाकर प्लेट में रख लेते हैं। तो पहले हम पाँच छः मठरी बनाकर तैयार कर लेते हैं। इधर हम कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख देते हैं, गैस ऑन कर देंगे और मठरियाँ बिल्कुल इसी तरीके से बेल कर फॉर्क करके तैयार कर लेंगे। हमने ये थोड़ी सी मठरी बेल कर तैयार कर ली है। अब हम इन्हें तलेंगे। मठरियाँ तलने के लिए हमें तेल मीडियम से भी कम गरम चाहिए। तो तेल को हम चेक करने के लिए थोड़ा सा आटा हम तेल में डाल देते हैं। आटे में बबल्स आ रहे हैं और गैस हमने बिल्कुल धीमी कर दी है क्योंकि तेल हमारा गर्म हो गया है। तो मठरियाँ तलने के लिए हम तेल में डाल देते हैं। तो जितनी मठरी एक बार कढ़ाई में आ जाए उतनी हम डाल देंगे और गैस मीडियम कर देते हैं। मीडियम आग पर हम मठरियों को तलने देते हैं और जब तक हमारी ये मठरी तल रही है इधर, तब तक हम दूसरी मठरी भी इसी तरीके से बेल कर बनाकर तैयार करेंगे। इनका पूरा ध्यान रखेंगे, आग बिल्कुल तेज़ नहीं होनी चाहिए। मठरी हल्की सी नीचे से सिक गई है, हम इन्हें पलट देते हैं। मठरियों को पलट पलट कर अच्छी गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। मठरियाँ अच्छी गोल्डन ब्राउन हो गई हैं, हम इन्हें निकाल लेते हैं। मठरियाँ निकालने के लिए हम मठरियों को कलछी पर उठाएंगे और कलछी को कढ़ाई के किनारे पर थोड़ी देर के लिए रोक लेंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में वापस चला जाए और मठरी निकालकर हम प्लेट में रखेंगे। सारी मठरी हम इसी तरीके से तल कर तैयार करेंगे। ये मठरियाँ हमने तलकर तैयार कर ली और एक बार की मठरी तलने में सात से आठ मिनट लग जाते हैं। इतने आटे से हमने तीस मठरियाँ बनाकर तैयार की हैं। सूजी से बनी खस्ता कुरकुरी मठरी खाने के लिए तैयार हैं। बहुत अच्छी मठरी बनी है और इन्हें बनाना भी बहुत आसान है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखना है, जब आप सूजी का डो लगाएंगे तो उसे ज़्यादा सॉफ्ट ना करें, हल्का सा सॉफ्ट रखें, बाद में वो सख्त हो जाएगा।
और मठरी तलते समय मीडियम और धीमी आंच पर मठरियों को अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक तलना है। बहुत अच्छी मठरी बनकर तैयार होंगी। और मठरी को पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भरकर रख लीजिए और आप इन्हें पूरे दो महीने तक खाते रहिए। बहुत अच्छी मठरी रहेंगी। तो आप इन्हें बनाइए, खाइए और अपने अनुभव निशा मधुलिका डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।